हेलो बूर्निंग एवरीवन लेट स्टार्ट और नेक्स टोपीक अप लेसन एसिट बेस एंड साल्ट तो आज का जो एपिसोड है उसमें हम बात करेंगे जो एसिट बेस के साथ साथ इनकी जो सॉलिशन होते हैं मैं जब इनको मिक्स कर दिया जाता है एसिट को बेस के साथ यह हमने सारी बाते की हैं तो डॉन्ट विल्स टाइंग लैट्स गाइस और लेसन एसिट बेस इंट इससे पहले हमने इसकी बड़ी हैं केमिकल क्रॉपर्टी और एसिट की और बेस की उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पार्ट एक क तो सबस्क्राइब कर लें तक ही आने वाले वीडियो आपको बहुत जल्दी से प्रवाइड होसके तो लेस्ट और लेसन एसिट बेस इंट साइट इससे पहले हमने बात की थी चैमिकल फिजीकल प्रॉपर्टी की आगे हम बात करते हैं डाइलूट सॉलुशन क्या होता है देखिए जो डाइलूट सॉलुशन है वह से भी होता है और बेस का भी होता है उन दोनों में क्या होता है जो बनाया जाता है तो आईए हम बात करते हैं सब से जान लेते हैं कि चीज़् थी क्या चीज है या बेस की हो इन डाइलूट वो डाइलूट हो सकता है एसे डो या फिर बेस हो सोलुशन इस आलवेज लो डू एडिशन ओव वो हमेशा लो रहता है तो जब हम उसमें वटर मिलाते हैं यह सबसे पहले हम फैक्टरे डाइलूट सोलुशन की जो फॉस्टली है हमारे पास वह है एसे रियक्ट विद वर्टर जब एसे पानी के साथ देख करता है यहां से दो कंडिशन है कि जब हमारे पास बहुत ज्यादा पानी होता है और उसमें हम ऐसे डालने पे हैं डूसरी कंडिशन है हमारे पास कि हमारे पास बहुत जड़ा एसे हैरो उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लएते है तो इहन दोनों में से dangerous zone कॉन सा है है जो अभी हमने बात की कि अगर बहुत ज्यादा एसी होता है उसमें अगर हम पानी डालते हैं तो बहुत ज्यादा हाई टेंपरेडाइज हो जबता है फट भी सकता है तो ऐसा हमें नहीं करना है क्योंकि वह डाइलूट और यहां से हाइन के साथ साथ क्लोरीन जो है वह बहां निकल जाएगा और यह क्या बनेगा मेरे पास water का hydronium iron बन जाएगा और यह क्या होगा chlorine gas बहार निकल लेगी तो उसके साथ साधे की क्या है कि यहां से जब two elements when acid react with water जब acid पानी के साथ reaction करता है तो हमारे पास hydronium iron बन जाते हैं दूसरी बात अगर हम यहीं से जब बात करें कि वट जब बेस किसकी जब बेस की हम किसके साथ रियक्ट करवाएं बेस रियक्ट विद रियक्ट विद वाटर स्पोज बेस है मेरे पास कोई भी फॉर एक्जमबल एन्योच लेले टाउन है sodium hydroxide ही जब मैंने water के साथ reaction करवाई तो यहां से दिखी क्या हो जाएगा यहां से sodium जो है वह एन ए प्लस और प्लस में H2O जो है में यहां से हाड़ा ऑक्साइड हाएं बहार निकल जाएंगे तो आए हो यह आपको समझ जाया होगा यह जो solution है यह से आगे तक हम करते रहेंगे उसके बात आगे बात आती है ऐल अनिकलाइए वह चीज़ है जो के डिजर्ड हो जाती है किसमें बीच केंबर डिजेवल्ड हो जाता है वह क्या है ऑक्सें इसमें बैकिटन सोडा है इसमें यह वह एक्जांपल है किसका है है सबसे पहले पर हमें पता होना चाहिए कि यहां से प्लफोन होती है हमें यह बताता है कि किस एलिमेंट में कितने हार्डोजन आयन है हमें पीछ स्केल बताता है और पीछ स्केल क्या है एक निमेरिकल स्केल होता है इसमें जीरो से सावन के बीच में जो अलिमेंट आता है उसको हम क्या बोलते हैं और से पॉर्टीन के बीच में जिसकी रेंज होती है हम बात करूं कि यह सब्सेवले आपकी जो बॉक्न दिया हूँह जिसे एसे रेंग के बारे में बात करूंfly एसद रेन नोर्मल जो वट्र होता है नहरा नोर्मल वट्र जो होता है उसकी pH रेन्ज होती है समन प्योर वट्र के अगर हम बात करें और जो में सर रेन वट्र होती है वो 5.6 होता है और 5.6 से जब less than हो जाए ना less than 5.6 5.6 से जब कम होता चले जिसका की हमारे डेली लाइब में बहुत जागा हार्मफुल एक्ट है जिसके कारड स्कीन कैंसर स्कीन डिजिस जो हमारी ब्यूटी अफ्ताज थी वो भी इसी ने छीन ली हमसे मेंस्ट क्या है कि यह जो ऐसे रेंड है यह कब होती है जब 5.5 से लेस्टेल हो जाता है बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है उसके बाद जो सेकेंड है टूथ डिके जो होता है दंक अक्षर मेंस्ट दातों का भिसना दांत तूटना एर्रजम होना स्ट्राइड हो जाते हैं और एसा कब होता है जब हमारे माउथ की जो इंस तат गिना सबस्ट को हो जाएंगे तूटना उसरो हो जाएंगे क्यों क्योंकि वह ऐसी डिक हो जाती है मकिस गास्ट्रीक ऐसेड जब हम खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद स्टेमेट में चुछा स्टेमेट टी ओपर एक यहां पे भी साइट मुझे दिखाई दे इन में नहीं है इसमें नहीं दिखाया हुआ जो स्टेम होता है वह भी तो क्या है यह बाते सुनने को मिल जाती है ज्यादा चाहे पीता है ज्यादा सराव पीता है जिन को के साथ में गोगं करने को घंट एक हो का मिल जाता है और इससे हम भांगा कके कैसे है इसको दूर कैसे रॡपैर टेविं में और चुझंप संब के मेंहें इनो पर इसको आहने राचैनल Right है इनों के पास क्योंकि क्या ए किह यह उसका इडी इस ऐसी में sumpt्ल मेरे सामने इसी आप सब्सक्राइब करेंद तो बहुत ज़ादा पेन होता है और उन पेन होता है क्योंकि और ती है एसिड छोड़ देती है कहां हमारे इंटरनल बोडी में और बोडी में जब एसिड जाएगा तो वहां पर क्या होगा स्वेलिंग आएगी और पेन भी होगा उसे याद है जब मैं छोटा था तो मुझे मधुमक्य ने काट लिया तो में ममा ने क्या किया उसके उपर बोलती की बेटा या तो लोहा रगड़ दो या फिर सोडियम हाइड्रोकसाइड उस ताइम पता नहीं था सोडियम हाइड्रकस उसके उपर जब हम मिठा सोडा या फिर बेकिंग सोडा जब हम लगा लेते हैं या फिर आयर्फ करते हैं तो क्या करता है स्पोज एक्सियल है और साथ की साथ इसके साथ मैंने क्या किया एसिड और बेस है एन नियोच मैंने उसके उपर लगा दिया तो यहां से क्या बन जा बेकिंग सोडा होता है वो सब इसके उपर रब कर लिया जाता है ताकि हमें पेन ना हो और उससे हमें रिलीव भी मिलता है क्योंकि बहुत जल्दी हम नियुट्रिलाइज हो जाते हैं तो आज के पाइट में इतना ही थैंक्स फॉर वचिंग इसके कल हम इस लेसन को अपको समझा सकें इसमें से अगर कोई चीज मिस रहती है आपको यह नगता है कि सब में हमाई यह नहीं बताया तो आप हमें कॉमें बताएं कि सर इससीज को इपर दोबारा से रिवाइस करें और कॉमेंट में यह ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट वीडियो कौंसे लेसन कि आपके लिए प्रिपेर करें and once again thanks for watching stay home stay safe thank you and stay guys